जय हिंद दोस्तों, 10 मिनट सीरीज में आपका जोरदार स्वागत है। मित्र, आज मैं एक अति महत्वपूर्ण stetik gk का पार्ट लेकर के आया हूं जो आपको थंबनेल पे दिखाई दे रहा है, GI tag 2024। इसमें मैं आपको GI tag संबंधित जो भी एबीसीडी है, मतलब इसका ये इंडिया में कब से आया, कब से इसका एक्ट लागू हुआ, इसका हेडक्वार्टर कब है, सबसे पहले किस वस्तु को GI tag दिया गया और दो हज़ार चौबीस, 2024 तक कितनी वस्तुओं को GI tag दिया जा चुका है, सबसे ज्यादा किसको GI tag दिया गया है, किस राज्य को दिया गया है, किस जिले को, क्षेत्र को दिया गया है, दूसरे नंबर पर कौन है, और इसके साथ साथ आप इसके बारे में संपूर्ण जानकारी गेन करेंगे। मैं जानता हूं यदि यहां से क्वेश्चन आ जाता है GI tag संबंधी किसी प्रतियोगी परीक्षा में आप कोई भी एग्जाम दे रहे हैं, तो मैं वादे के साथ कह सकता हूं कि इस 10 मिनट सीरीज से आपको इतना दे दूंगा कि कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। बशर्ते सेशन को पूरा कंप्लीट देखें और छोटी सी गुजारिश के साथ अगर आप सेशन पर नए हो तो सेशन को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, अगर और सेशन अच्छा लगे तो लाइक करिए, पांच भाई मानते हैं तो पांच दोस्तों का जरूर शेयर कर दीजिए। जिस क्वेश्चन का आंसर पूछूं आप मुझे बता सकते हैं, कमेंट सेक्शन खुला हुआ है मित्र। तो मित्र देखिए, सबसे पहले GI tag, जीआई का सबसे पहले पूछा जाता है कि जीआई है, GI tag में जीआई की फुल फॉर्म क्या है। सबसे पहले क्वेश्चन यही आता है कि GI tag है, जीआई की फुल फॉर्म क्या होती है ये बताइए आप लोग, ये पूछा गया जाता है सबसे पहले। तो आपको इसमें थंबनेल ये दिखाई दे रहा है, GI tag की जो फुल फॉर्म होती है ज्योग्राफिकल, क्या होती है ज्योग्राफिकल, जी का मतलब होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन, इंडिकेशन टैग इसकी फुल फॉर्म होती है। अगर नहीं वहां पर दिखाई दे रहा है तो यहां देख लीजिए। सबसे पहले GI tag की फुल फॉर्म, टैग की फुल फॉर्म तो होता है ज्योग्राफिकल, Geographical इंडिकेशन, आई का मतलब क्या होता है मित्र, इंडिकेशन। हिंदी में इसकी बात की जाए तो भौगोलिक संकेत, क्या होता है भौगोलिक संकेत, संकेत इसका, इसका हिंदी में फुल फॉर्म होता है। देखो मित्र, GI tag उस वस्तु को दिया जाता है जो अपने क्षेत्र में एक विशेष उपलब्धि हासिल कर ली उसने। जैसे आप जिस स्थान के रहने वाले होंगे, चाहे लोकल के हों या किसी शहर के निवासी हों, तो देखा होगा आपने अपने क्षेत्र में कोई वस्तु हुई, जैसे चावल हुआ, राजमा हुआ, या कहीं की बिरयानी हुई, या किसी का आ, कोई आवश्यक वस्तु हुई, जैसे म्यूजिकल वस्तु हुई, तो उससे उस वस्तु ने अपने उस क्षेत्र में, भौगोलिक क्षेत्र में एक उपलब्धि हासिल कर ली हो, एक श्रेष्ठता हासिल कर ली हो, तो उस वस्तु को क्या दिया जाता है? GI-TAG दिया जाता है। जैसे मान लो राजमा हो गया, ढोल हो गया, कृषि संबंधी जैसे फल हो गए, आम हो गया, नींबू हो गया, विनिर्माण वस्तुएं हो गई, हस्तशिल्प वस्तु हो गई, इन सबको दिया जाता है मित्र। और कितने वर्ष के लिए दिया जाता है वो भी बताऊंगा मित्र। मैं आपको जानता हूं इतनी बात से आपकी समझ में आ चुकी होंगी। तो सबसे पहले मैं आपसे एक बात कहूंगा कि जो GI-TAG है, GI-TAG है वो किन किन वस्तुओं को दिया जाता है, किन क्षेत्र की वस्तुओं को दिया जाता है। तो आप अगर चाहो तो हेडिंग बना सकते हैं, या दिया जाता है, किन उत्पादों को दिया जाता है, दिया जाता है। तो मोस्टली इसमें चार प्रकार की वस्तु शामिल होती है। सबसे पहले कृषि उत्पादन, कृषि उत्पाद इसमें शामिल है, गिरी, खाद्य सामग्री, बाद हस्तशिल्प। भारत में आज भी, अपने देश इंडिया में देखा जाए तो आज भी अपने देश में हस्तशिल्प वस्तुओं का बहुत अधिक मात्रा में प्रचलन है, प्रचलन है। इससे लोगों को रोजगार ही मिलता है मित्र। आगे ध्यान, निर्माण उत्पाद, निर्माण उत्पाद, इन जो चार क्षेत्र मैंने आपको बताए, इन क्षेत्रों में GI-TAG दिया जाता है मित्र। क्या दिया जाता है? GI-TAG दिया जाता है। इनसे, इन क्षेत्र की जो जो वस्तुएं हैं उनको GI-TAG दिया जाता है। वर्तमान समय में बात की जाए कि वर्तमान समय कितनी वस्तुओं को GI-TAG दिया गया है, 2024 का डाटा अगर पूछा जाए कि 2024 में कितनी वस्तुओं को GI-TAG दिया गया है अब तक, तो बता सकते हैं कि लगभग लगभग 635 वस्तुओं को इस समय GI-TAG दिया जा चुका है। 600 वस्तुओं को GI-TAG दिया जा, जा चुका है। अब हम थोड़ा सा इसके इतिहास के बारे में जान लेते हैं। जैसे देखिएगा, आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर बात की जाए मित्र कि सब इसके लिए सबसे पहले अधिनियम कब लाया गया था संसद में, पार्लियामेंट में सबसे पहले अधिनियम कब लाया गया था, तो बताइएगा कि भारतीय संसद ने GI-TAG एक्ट, इसे अधिनियम कहा कहते हैं, 1999 में लाया गया था, 1999 में लाया गया था। भारतीय संसद में जो GI-TAG है इसके लिए एक्ट कब लाया गया था, कब अधिनियम लाया गया था, तो बता सकते हैं कि इसे 1999 में लाया गया था। लेकिन इसे GI-TAG एक्ट है जो एक्ट नाइनटी उन्नीस सौ निन्यानवे को पास कब किया गया, तो पास की बात की जाए, इसे पास कब किया गया, तो बताइए इसे पास किया गया था 2003 में। कब मित्र? 2003 में से पास किया गया। कब किया गया था? 2003 में से पास कर दिया था। और 2004 में सबसे पहले GI-TAG देने की प्रचलन शुरू हो गया था। 2004 में सबसे पहले इसको GI-TAG देने का प्रचलन शुरू हो गया था। तो बताइएगा कि सबसे पहले GI-TAG भारत सरकार द्वारा किसको दिया गया था, तो बता सकते हैं कि दो दार्जिलिंग की चाय है, की चाय किसको? दार्जिलिंग की मित्रों चाय है, इसे सबसे पहले GI-TAG दिया गया था। अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि GI-TAG सबसे पहले किस वस्तु को दिया गया था, तो बगैर देरी किए बताइए कि GI-TAG सबसे पहले दार्जिलिंग की जो चाय थी उसको दिया गया था। मैं जानता हूं इतनी बात आपको क्लियर हो चुकी होगी। एक्ट कब लाया गया था? 1999 में। पारित कब हुआ था? तो बता सकते हैं कि उन, अ, 2003 में पारित हुआ था 1999 वाला। और सबसे पहले किस वस्तु को दिया गया? दार्जिलिंग चाय को दिया गया था 2004 में। इतनी बातें मैं जानता हूं आपकी समझ में आ चुकी होंगी। अच्छा, ये अब आपके समा-, दिमाग में एक क्वेश्चन आता होगा कि यह किस मंत्रालय द्वारा जाता है, दिया जाता है, या सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा दिया जाता है, या फिर राज्य सरकार द्वारा दिया जाता है। तो आपको बताना चाहता हूं ये केंद्र सरकार द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा दिया जाता है? केंद्र सरकार के द्वारा दिया जाता है। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यह किसके द्वारा दिया जाता है? तो GI-TAG केंद्र सरकार द्वारा दिया जाता है। किसके द्वारा? केंद्र सरकार द्वारा दिया जाता है। इस बात को ध्यान रखना। और केंद्र सरकार का ऐसा कौन सा मंत्रालय है जो इसको GI-TAG देता है? तो ध्यान रखिए किस मंत्रालय के तहत दिया जाता है, तो ध्यान रखना जिस मंत्रालय के तहत दिया जाता है, मंत्रालय के तहत दिया जाता है, उस मंत्रालय का नाम अगर पूछा जाए तो बताइए वाणिज्य एवं वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है? नहीं, वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अधीन एक विभाग आता है। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के अधीन एक विभाग आता है, उसके द्वारा GI-TAG दिया जाता है। तो उसका नाम अगर पूछा जाए तो बताइए उसका नाम क्या है? उद्योग एवं आंतरिक व्यापार व्यापार वर्धन विभाग विभाग द्वारा दिया जाता है, सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा दिया जाता है, पहली बात। दूसरा, ये किस मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है, तो बताइए वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय के दिया के अधीन एक विभाग है जिसका नाम क्या है, उद्योग एवं आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग, इसके द्वारा दिया जाता है। इस फैक्ट को आप लोग हंड्रेड परसेंट याद रखना, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस टेन मिनट सीरीज में ये फैक्ट सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखेंगे। चाहो तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब फैक्ट बनता है कि आप लोग ये बताइए कि अगर पूछा जाता है कि अब तक 2024 में 2024 में कितनी वस्तुओं को दिया गया है, तो मैंने बताया छह सौ पच्चीस वस्तु, छह सौ पैंतीस वस्तुओं को दिया गया था। कितनी मित्र? 635 वस्तुओं को यह दिया गया है अब तक 2024 में, ठीक है। अब देखिए अगर क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत का वह राज्य कौन सा है जिसे सर्वाधिक GI-TAG प्राप्त है, अर्थात भारत की वह वस्तुएं, भारत का वह राज्य जिसकी वह वस्तुएं जिसे सबसे अधिक GI-TAG प्राप्त हुआ है, तो बताइए कि उस राज्य का नाम उत्तर प्रदेश है। तो जीआई सर्वाधिक GI-TAG वाला राज्य, वाला भारतीय राज्य, राज्य कौन सा है तो बताइए आपका उत्तर प्रदेश है। कौन सा मित्र? उत्तर प्रदेश है। उसका नाम क्या है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश भारत का वह राज्य है जिसे सर्वाधिक मात्रा में GI-TAG वस्तुएं प्राप्त हुई हैं। अगर इनकी संख्या पूछी जाए, अगर आपसे उत्तर प्रदेश की किसी अच्छे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं पीसीएस वगैरह की, तो ध्यान रखना 69 वस्तु है। कितनी? 69 उत्पाद हैं। क्या है? 69 उत्पाद हैं उत्तर प्रदेश के जिन्हें GI-TAG दिया गया। क्या दिया गया है? GI-TAG दिया गया। दूसरा फैक्ट, अगर किसी जिले की बात आ जाए या क्षेत्र की बात आ जाए तो क्षेत्र में बताइए कि क्षेत्र में सबसे ज्यादा GI-TAG उत्पाद वस्तुएं किस क्षेत्र की हैं, तो बताइए कि वाराणसी की है, उत्तर प्रदेश के वाराणसी की। कितनी है तो बताइए इनकी संख्या 30 है। कितनी है? 30 है। और वाराणसी कहां पड़ता है? आपका यूपी में पड़ता है। कहां पड़ता है? यूपी में पड़ता है। सर्वाधिक GI-TAG वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। कितनी वस्तुएं? 69 है। क्षेत्र पूछा जाए तो बताइए वाराणसी है। कितनी है? 30 वस्तुओं को GI-TAG प्राप्त हुआ। अगर दूसरा राज्य पूछा जाता है कि दूसरा राज्य कौन सा है, तो सेकंड राज्य बताइए कि सेकंड राज्य तमिलनाडु है। तमिलनाडु है। कितनी वस्तुएं हैं को उनको GI-TAG प्राप्त हुआ है तो बताइए 58 वस्तुएं। कितनी? 58 वस्तुएं हैं। तो पहले स्थान पर उत्तर प्रदेश, दूसरे स्थान पर तमिलनाडु, तीसरे स्थान पर महाराष्ट्र। मित्र कौन सा है? महाराष्ट्र। इनको सब याद कर सकते हैं अपन, अपन सीरीज की तरह से। मैं जानता हूं इतनी बातें आपको बिल्कुल क्लियर हो चुकी हैं।
अच्छा, एक फैक्ट अगर उत्तर प्रदेश संबंधी पूछा जा सकता है, यह पूछा जा सकता है कि 2024 में उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश की कितनी वस्तुओं को GI-TAG दिया गया था। यह फैक्ट अच्छा है, पूछा जा सकता है। तो उत्तर प्रदेश की, यूपी की 2024 में 15 वस्तुओं को, 15 उत्पादों को क्या दिया गया था? GI-TAG दिया गया था। 15 उत्पादों को 2024 में GI-TAG दिया गया था। ठीक है, आशा करता हूं इतनी बातें समझ में आ चुकी होंगी। अब थोड़ा सा कौन-कौन से राज्य में कौन-कौन सी वस्तुएं जिन्हें GI-TAG दिया गया है उन पर नजर डाल लेते हैं 2024 में। आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे ध्यान दीजिए, देखिए जो 2024 में किन-किन वस्तुओं को GI-TAG दिया गया जरा उनको देख लीजिए। सबसे पहले बुंदेलखंड, जो बुंदेलखंड का नाम सुना होगा उत्तर प्रदेश में है, वहां का काठिया गेहूं है। कौन सा मित्र? काठिया गेहूं को GI-TAG दिया गया 2024 में। मैंने बताया था उत्तर प्रदेश के कितने उत्पाद हैं, 15 उत्पाद हैं जिनको GI-TAG दिया गया है। पीलीभीत की बांसुरी को दिया गया है, संभल की हड्डी शिल्प को दिया गया बच्चा, चित्रकूट की लकड़ी शिल्प और खिलौने को दिया गया है, और चित्रकूट की लकड़ी शिल्प और खिलौने मंजू एक्सल को दिया गया है, और रामपुर की पेंच वर्क को दिया गया है। रामपुर, रामपुर की पेंच वर्क एक वस्तु है उसको दिया गया है। तो एक बार फिर देख लीजिए, काठियावाड़ बुंदेलखंड जो क्षेत्र है वो काठियावाड़ गेहूं को दिया गया है, पीलीभीत का बांसुरी को दिया गया है, संभल की शिल्प हड्डी शिल्प को दिया गया है, चित्रकूट की लकड़ी शिल्प खिलौने मंजूरी एक्सराइट को दिया गया है, और रामपुर की पेंच वर्क को दिया गया है। ये उत्तर प्रदेश के शिल्प जिनको दिया गया है उत्पाद वस्तु। और उत्तर प्रदेश की कोष को दिया गया है, ध्यान रखना, बनारस की ठंडाई है, जिसको अगर आप बनारस जाते हैं तो वहां की ठंडाई 100% प्रसिद्ध है, इसे लस्सी कहा जाता है लोकल भाषा में। बनारस का तबला है जिसको दिया गया है, बनारस की सहनाई है, बनारस का लाल पेड़ा बहुत प्रसिद्ध है मित्र, बनारस का लाल पेड़ा बहुत प्रसिद्ध है, आप खा के देखिए, बहुत गजब चीज है ये। बनारस की भित्ति चित्र है, जौनपुर की इमरती है, मथुरा का झांसी शिल्प है, जिसे 2024 में GI-TAG दिया गया है। आशा करता हूं ये समझ में सारी बातें आपको आ रही होंगी। और देखिए उसका पश्चिम बंगाल पे आ जाते हैं। पश्चिम बंगाल जिसे GI-TAG 2024 में किन किन वस्तुओं को दिया गया है तो बताइए। सुंदरबन शहर, सुंदरबन का शहद है, सुंदरबन का डेल्टा आपने सुना होगा, उसके शहद को GI-TAG मिला हुआ है। काला चूनिया चावल को मिला हुआ है, पश्चिम बंगाल का है। तेंगेल को मिला हुआ है जो पश्चिम बंगाल का है। गौरेड को मिला हुआ है, पश्चिम बंगाल का है। कदिया साड़िया, ये पश्चिम बंगाल की। मित्र कादिया साड़िया मोस्टली पश्चिम बंगाल की। एक बात ध्यान रखना, 2024 में जितनी भी साड़ी हैं जिनको GI-TAG दिया गया वो अधिकांश पश्चिम बंगाल की है। अगर साड़ियां संबंधी GI-TAG आ जाता है तो आप 99% उसका क्या आंसर लगाएंगे, पश्चिम बंगाल। ठीक है, आगे महाराष्ट्र की कौन कौन सी वस्तु है जिन्हें GI-TAG दिया गया है तो सोलापुरी चादर है, सालपुर टेरी तौलिया है, नागपुर ऑरेंज है मतलब संतरा है नागपुर का, पुनेरी पगड़ी है, नासिक घाटी का शराब है, शराब को मिला हुआ है, पैठणी साड़ियां और कपड़े हैं, इनको GI tag मिला हुआ महाराष्ट्र संबंध। ठीक है मित्र, और ध्यान दीजिए असम के कौन कौन सी वस्तु है जिन्हें GI teg दिया हुआ है 2024 में, तो ध्यान रखना बोडो दोखोनों को, बोडो दोखोनों को दिया गया है। बोडो बोडो दोखोनों क्या है? तो बोडो महिलाओं की पारंपरिक पोशाक है मित्र। क्या है? जो बोडो दोखोनो है, ये बोडो जनजाति है वहां की, वहां की महिला है, उनकी एक पोशाक है जिसे GI teg दिया गया है। बोडो एरी रेशम को दिया गया है, बोडो एरी रेशम को दिया गया है, बोडो जो, जो मगरा को दिया गया है, एक पारंपरिक दुपट्टा है महिलाओं का, ठीक है। बोडो गम, गमछा को दिया गया है, बोडो पुरुषों की पारंपरिक पोशाक है गमछा, आज भी लोग गमछा डालते हैं, देखा होगा आपने। और बोडो थोर, थोरखा को दिया गया है, ये एक संगीत वादक यंत्र है। बोडो सिफंज को दिया गया है, जो एक लंबी बांसुरी है। आप इसकी पीडीएफ चाहते हैं तो मेरे टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए, aim education Safar के नाम से है, वहां इसकी बेहतरीन पीडीएफ मिल जाएगी आपको। आगे ध्यान दीजिए, मेघालय के कौन कौन से GI teg है जिन्हें 2024 में क्या दिया गया है, GI teg दिया गया है। मेघालय के गारो टेक्सटाइल बुनाई को दिया गया है। गारो खासी जयंतिया पहाड़ियां सुनी होगी, वहां की गारो टेक्सटाइल बुनाई बुनाई है, उसको GI teg दिया गया है मित्र। उसके बाद मेघालय रिन्नाई पाटरी, ये एक प्रकार की मिट्टी का बर्तन होता है, मेघालय लिरनाई पाटरी को दिया गया है। और मेघालय चुंबनी चुंबची को दिया गया है। किसको? मेघालय चुंबची को दिया गया है, आप लोग याद रखना मित्र। अच्छा, एक बात बताना चाहता हूं, 2024 में लगभग 160 वस्तुओं को GI teg दिया गया, इस बात को ध्यान रखना मित्र। असम के असम के कौन कौन सी वस्तु है जिन्हें GI teg दिया गया है? तो आश्र आश्रकांडी टेराकोटा शिल्प को दिया गया है, पानी मेटे का शिल्प को दिया गया है, सार थेबारी धातु को दिया गया है, बहुत प्रसिद्ध है। जापी, जापी क्या है? तो ग्रामीण असम की बांस टोपी है, तुमने देखा होगा बांस की टोपी लगाते हैं, जिसे जापी कहा जाता है असम में, उसको GI teg दिया गया है। हथकरघा उत्पादों को उसको दिया है, एक होता है बहु डोल बिहू। तो मित्र एक बात ध्यान रखना कि जो बिहू है, बिहू असम राज्य का ये फोक डांस है। कैसा डांस है? लोक नृत्य है। इस बात को भी ध्यान से रख सकते हैं। पूछा जाता है बहु किस राज्य का लोक नृत्य, तो बता सकते हैं कि असम राज्य का मित्र। इतनी बातें आपको समझ में आ चुकी होंगी। आगे देखिए, त्रिपुरा जो राज्य है उसकी कौन कौन सी वस्तुएं जिन्हें GI teg दिया गया है 2024 में, उनको जरा देखिए। सबसे पहले मातावरी पेरा प्रसाद, ये एक प्रकार की मिठाई है मित्र, इसे GI teg दिया गया है त्रिपुरा राज्य की मातावरी पेरा प्रसाद। और रमनाई पचरा हाथ से बुनी हुई एक प्रकार की पोशाक होती है, एक एक प्रकार की पारंपरिक पोशाक है त्रिपुरा राज्य की, इसे GI-TAG दिया गया है। उसका सीरा, सीरा के बारे में आप लोग जानते होंगे, सीरा को GI-TAG दिया गया है। और रानी अनानास, किसको? रानी अनानास को GI-TAG दिया गया। आप लोग बेहतरीन तरीके से याद रखना, ये त्रिपुरा राज्य से संबंधित है। फिर कहूंगा अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो मेरा जो टेलीग्राम है Aim Education Safar, उसे ज्वाइन कर लीजिए, वहां इसकी पीडीएफ मिल जाएगी। आगे ध्यान दीजिएगा, अरुणाचल अरुणाचल प्रदेश की कौन कौन सी चीजें हैं जिन्हें 2024 में GI-TAG दिया गया है। तो आदि कैकेर को, आदि कैकेर क्या है? एक प्रकार का अदरक है मित्र जी। क्या है? अदरक। अदरक आप लोग चाय में डालकर यूज करते हैं ना, वही अदरक है। इसे आदि कैकेर कहा जाता है अरुणाचल प्रदेश में। इसे GI-TAG दिया गया है। हस्त निर्मित कालीन, इसे GI-TAG दिया गया है। वंचो लकड़ी से एक प्रकार की बनी हुई शिल्प होती है, इसे GI-TAG दिया गया है। आप लोग बेहतरीन तरीके से इनको याद रखना अरुणाचल प्रदेश की मित्र। उसके बाद चलते हैं अगले राज्य की तरफ, पश्चिम बंगाल की तरफ आते हैं। पश्चिम बंगाल के बारे में बता ही चुका हूं मैं हालांकि आपको। आंध्र प्रदेश के बारे में देख लेते हैं। आंध्र प्रदेश की कौन कौन सी वस्तुएं जिन्हें 2024 में GI-TAG दिया गया है। एक बार फिर याद रखना, 2024 में 160 वस्तुओं को GI-TAG दिया गया है 2024 में। इस बात को भी ध्यान रखना, ठीक है। ध्यान दीजिए आंध्र प्रदेश की कौन कौन सी वस्तु हैं, तो ध्यान दीजिए, श्री कालाहस्ती कलमकारी, इसको GI-TAG दिया गया है। श्री कालाहस्ती कलमकारी GI-TAG आंध्र प्रदेश की इसे GI-TAG दिया गया है। कोडापल्ली बॉम्बलू, इसको GI-TAG दिया गया है, आंध्र प्रदेश राज्य, आंध्र प्रदेश राज्य से संबंधित है। मछलीपट्टनम कलमकारी, इसको भी GI-TAG दिया गया, आंध्र प्रदेश राज्य संबंधित है। बुड़तिली बेल और पीतल शिल्प, इनको भी दिया गया है जो आंध्र प्रदेश राज्य की है। आंध्र प्रदेश का चमड़ा कट कठपुतली को दिया गया है। उप्पड़ा जामादानी साड़ी को दिया गया है। और तिरुपति लड्डू को, तिरुपति लड्डू जो तिरुपति मंदिर है आंध्र प्रदेश में, वहां पर ये लड्डू वितरण किए जाते हैं, इसे GI-TAG दिया गया है मित्र। आगे ध्यान दीजिएगा, गुजरात की कौन कौन सी वस्तुएं जिन्हें GI-TAG दिया गया है, ध्यान रखना। कच्छी खरेक को दिया गया है GI-TAG. अब्बाजी सफ, सफेद मार्बल होती है उसको दिया गया है। कच्छ रोगन शिल्प को दिया गया है GI-TAG मित्र, ठीक है। मैं आशा करता हूं कि बातें आपकी समझ में आ रही होंगी। आगे ध्यान दीजिए, तेलंगाना राज्य की कौन कौन सी वस्तुएं जिन्हें GI-TAG दिया गया है, तो तेलंगाना राज्य की जो जो वस्तु हैं जो 2024 में GI-TAG दिया गया है, इन, इनमें देखेंगे पोचमपल्ली इक्कत को दिया गया है जो तेलंगाना राज्य का है। करीमनगर की चांदी शिल्प को दिया गया है, फिलाग्री को, और निर्मित खिलौना और शिल्प को दिया गया है, निर्मल फर्नीचर को दिया गया है, निर्मल पेंटिंग को दिया गया है, गढ़वाल साड़ी को दिया गया है और हैदराबादी हलीम को दिया गया है जो तेलंगाना राज्य से संबंधित है। आप चाहो तो एक दो बार रिवीजन भी कर सकते हैं, एक दो बार वीडियो को देख लीजिए, आप लोग याद हो जाएगा। ये उड़ीसा राज्य की सबसे इंपॉर्टेंट जो GI-TAG दिया गया है, जो एग्जाम में पूछे जाने की पूरी संभावना है, वो है कटक सिल्वरी फिलिंग।
ये सर्वाधिक इंपॉर्टेंट है, इसको याद कर लेना। चांदी की तारकसी होती है, इसको GI teg दिया गया है। ये, ये कहाँ संबंधित है तो ध्यान रखना ये उड़ीसा संबंधित है। लाल ची, लाल चींटी से निर्मित एक सिमलीपाल कटनी चटनी होती है जिसको GI teg दिया गया है। एक बात ध्यान रखना, सिमलीपाल जो राष्ट्रीय उद्यान है वो उड़ीसा में है, ठीक है। लांजिया सोरा को GI teg दिया गया है, डोलगारिया क्रोध को सोरा GI teg दिया गया है। एक बात और कहूंगा, अगर आपको इसकी मतलब, एक बेहतरीन वीडियो चाहिए टोटल करंट अफेयर वाली GI teg की, तो उसका वीडियो का लिंक मैं इसमें वीडियो में दे दूंगा, वहां जाके जरूर देख लीजिएगा, ठीक है, दोनों वीडियो का। तो मित्र ये मेरा थोड़ा सेशन था, अगर आपको अच्छा लगा हो तो आपसे आशा करता हूं कि सेशन को लाइक जरूर करिएगा और सेशन पर नए हो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर मैं जीएस के सारे विषय बिल्कुल फ्री पढ़ाता हूं। आशा करता हूं कि सेशन अच्छा लगा होगा। भाई मानते तो पांच दोस्तों के साथ शेयर करिए। तब तक कि जय हिंद, जय भारत।